आज हम साधारण ब्याज के उन क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। साधारण ब्याज के सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले प्रश्नों में से ये प्रश्न है। चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं अमित स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल maths aware पे। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोई राशि 10% की दर से कितने वर्षों में तीन गुना हो जाएगी? तो आपसे यहाँ वर्ष पूछा है, कितने वर्ष में, कितने वर्ष में तीन गुना हो जाएगी। जब ऐसे प्रश्न होते हैं जिसमें आपसे गुना के बारे में पूछा जाता है, कोई राशि अपनी कितनी गुना हो जाए, उसका मतलब होता क्या है और उसमें कौन सी ट्रिक यूज होती है। देखिए आपसे पूछ रहा है कितने वर्ष, तो समय आपसे पूछ रहा है। जब आपसे समय पूछे तो आपको लिखना है n minus one into hundred बटे में आर, आर मतलब दर, एन मतलब कितनी गुना, कितनी गुना वो होनी है। गुना जहां आएगा वहां इस एन का प्रयोग करेंगे और ट्रिक हो जाएगी टाइम बराबर मतलब समय बराबर एन माइनस वन मतलब कितना गुना हो रही है इंटू हंड्रेड बटे में आर मतलब दर। अब एन हमें कह रहा है तीन गुना, तो हम यहाँ तीन लिखेंगे, तीन माइनस एक बटे में आर गुणा में सौ। अब हम पहले माइनस करेंगे क्योंकि ये ब्रैकेट में है, तो दो गुणा में सौ और बटे में आर हमें दे रखा है दस, तो यहाँ दस रखेंगे, तो बीस वर्षों में हमारा आंसर आएगा बीस वर्षों में, तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। अब मैं आपको समझाता हूँ ऐसा क्यों होता है। देखिए आपसे ये पूछा है कि तीन गुना, तीन गुना होने का मतलब है कि दो गुना हमें ब्याज मिल चुका है। अगर मान लिया आपने सौ रुपये लगाए हैं तो तीन गुना होने का मतलब है कि जो धन है वो तीन सौ रुपये हो जाएगा। इसका मतलब दो गुना मतलब दो सौ रुपये हमें ब्याज मिलने वाला है। अब दो सौ रुपये जब हमें ब्याज मिल रहा है और दस परसेंट का यहाँ हिसाब रखा है हमने कि दस परसेंट के हिसाब से मिलेगा, इसका मतलब हमें सौ रुपये पे हर साल दस रुपये ब्याज मिलने वाला है। तो आप देखिए मुझे दो सौ रुपये ब्याज कमाना है, दस रुपये मैं हर साल ब्याज कमाता हूँ, तो इसका मतलब होता है कि मुझे दो सौ रुपये कमाने में जब मैं दस रुपये हर साल कमाता हूँ तो मुझे बीस साल लग जाएंगे। तो इस तरीके से इसी चीज़ को यूज़ करके हमने ये ट्रिक बनाई है कि टाइम बराबर n minus one into hundred upon R. तो जब भी आप करेंगे इस क्वेश्चन को, सीधा क्या करना है, जैसे यहाँ तीन है तो दो सौ, चार है तो तीन सौ, पाँच है तो चार सौ, मतलब एक कम करके सौ लेना है, तो तीन है तो दो सौ लेना है, दो सौ आ गया, और जितना आपको आर दे रखा है उससे भाग कर दें तो आपका आंसर आ गया बीस। बिल्कुल सिंपल सा, ऐसे आपको इसको सीखना और अप्लाई करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई राशि किस दर पर 20 वर्ष में अपने आप की तीन गुना हो जाएगी? मैंने पिछले क्वेश्चन को इस क्वेश्चन में चेंज किया है। यहां दर दिया था और वर्ष पूछा था, यहां वर्ष दे दिया और दर आपसे पूछ लिया। तो यहां भी सेम वही चीज अप्लाई होगी। हमने वहां दर समय के बराबर निकाला था, यहां दर के बराबर रखेंगे। दर बराबर n minus one into hundred बटे में समय। अब आप देख पा रहे होंगे कि जब दर निकाल रहे हैं तो समय बटे में है और जब समय निकाला था तो दर बटे में था। बस यही डिफरेंस होता है, बाकी क्वेश्चन सेम ही होगा, बिल्कुल सेम। तो n minus one मतलब n वही गुना वाली बात रहेगी, तो तीन गुना है, तीन में से एक गया दो गुना में सौ बटे में आपका जो वर्ष है बीस, तो बीस पंजे सौ और पाँच दूनी दस। तो आपको याद होगा पिछले क्वेश्चन में दस प्रतिशत लिया था तो बीस साल आया था, यहाँ बीस साल लेंगे तो दस प्रतिशत आएगा। तो इस तरीके से हम इसको अप्लाई करते हैं। दूसरा जो हमने लास्ट में ट्रिक सीखी थी सौ ट्रिक, उसी को अब यहाँ यूज करेंगे। तो मैंने क्या बताया था, तीन गुना है तो दो सौ लेना है, मतलब एक कम करके सौ, इसी चीज को डायरेक्टली अप्लाई कर रहा हूं। और वर्ष दिया है तो वर्ष से भाग कर दो तो आपकी दर आएगी जो कि दस प्रतिशत है। और अगर आपको दर दिया होता, दर से भाग करते तो समय आता। बिल्कुल simple and clear. Next question, फिर भी जिस किसी को समझ में नहीं आ रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, मैं उसको क्वेरी जो है आपकी सोल्व करके बता दूंगा कैसे उसको करना होता है। साधारण ब्याज के एक निश्चित दर से कोई धन दस वर्ष में दुगना हो जाता है, यह तीन गुना कितने वर्षों में होगा? इसमें भी एन वाली ट्रिक लगा सकते हैं, लेकिन अब मैं आपको डायरेक्टली समझाऊंगा, ट्रिक वाली बात को यूज नहीं करेंगे। अब मेरी बात को आपको समझना है, ये बिल्कुल मैं अलग तरीके से आपको समझा रहा हूं। कोई कुछ भी कहे कि ट्रिक ऐसे लगाना है वैसे लगाना है, आपको ये बात समझ में आई तो आपको कोई ट्रिक कोई फॉर्मूला याद रखना ही नहीं पड़ेगा। तो बात समझिए, उसने कहा दस वर्ष में दुगना, दस वर्ष में दुगना होने का मतलब होता है, देखिए दस वर्ष में दो गुने का मतलब ही क्या होता है, मान लिया एक रुपया है तो दो रुपये हो गए, और इसका मतलब आपको जितने रुपए थे उतना ही ब्याज मिल गया, एक रुपये पे एक रुपये, क्योंकि धन जो है दुगना हो गया। और दुगना होने का मतलब होता है जितना धन उतना ही ब्याज मिल गया, तो इसका मतलब एक रुपया था एक ही रुपया ब्याज मिल गया। अब आपसे कहते हैं तीन गुना कितने वर्षों में होगा। तीन गुना होने का मतलब है दो रुपये ब्याज कमाना है, एक रुपये ब्याज कमाने में दस साल लगते हैं, तो दो रुपये ब्याज कमाने में बीस साल लग जाएंगे। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को आप करेंगे विदाउट एनी ट्रिक और कोई फॉर्मूला याद किए बिना। ये थे वो प्रश्न जो सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं, सबसे ज़्यादा। इसमें इसी क्वेश्चन में एक और क्वेश्चन ऐड कर लेता हूं।
ये देखिए, कितने समय में पाँच प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से किसी धन के मान में चालीस प्रतिशत वृद्धि होगी। चालीस प्रतिशत वृद्धि होगी। तो इसमें भी पिछले वाले क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट लगाएंगे जो मैंने अभी आपको सिखाया। ये चीज आपने सीख ली तो आपको साधारण ब्याज कभी परेशान नहीं करेगा। ये मेरा आपको चैलेंज है। देखिए चालीस परसेंट की वृद्धि होनी है तो मतलब हम मान के चलेंगे कि हमारे पास सौ रुपये हैं और हमारे पैसे हो गए एक सौ चालीस, तो चालीस हमने कमाई कर ली। आप यहां देखिए पाँच प्रतिशत का मतलब, प्रतिशत का सीधा मतलब होता है कि सौ रुपये पे पाँच रुपये कमाना। पाँच प्रतिशत है तो पाँच रुपये कमाएंगे, दस प्रतिशत है तो दस रुपये कमाएंगे, पच्चीस प्रतिशत है तो पच्चीस कमाएंगे, आठ प्रतिशत है तो आठ कमाएंगे। मतलब जितना प्रतिशत होता है सौ रुपये पे उतना ही कमाते हैं। तो इसका मतलब अगर मेरे पास सौ रुपये है तो मैं हर साल पाँच रुपये कमाता हूँ इसके हिसाब से, इस दर के हिसाब से, और मुझे कमाने कितने हैं चालीस, क्योंकि सौ के हो गए एक सौ चालीस, तो चालीस रुपये एक्स्ट्रा कमाने हैं, जबकि मैं हर साल पाँच रुपये कमाता हूँ। तो इसका मतलब पाँच अट्ठे चालीस, मुझे आठ साल लग जाएंगी इनको चालीस परसेंट वृद्धि करने में, मतलब चालीस रुपये कमाने पे सौ रुपये अगर मैं उसका आधार लेके चलूँ तो। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। फिर भी किसी को कोई क्वेश्चन में डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, वीडियो पसंद नहीं आया तो पक्का से डिसलाइक करिए, लेकिन इसको करिए जरूर जो भी आपको अच्छा लगता है। आप उस चीज़ को देखिए जो आपने सीखा है। अच्छा लगा है तो लाइक जरूर जरूर करिए, अच्छा नहीं लगा है तो कमेंट बॉक्स में भी लिखिए और डिसलाइक भी करिए, ताकि मैं आगे उस चीज़ को इंप्रूव कर पाऊँ।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.